करिक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत दर्शकों इस करिक्रम में आज हम एक बार फिर से बात कर रहे हैं राज रतनाम वेटका जी से जो कि पीछले दो एपिसोड से हमारे साथ बने हुए हैं हम उनसे जान रहे हैं कि किस तरह से उनके बहुजन राजनिती के बारे में विचार हैं और खासों से बहुजन जो युवा हैं जो कि बेरोजगार हैं उन्हें वो किस तरह से लाब पहुंचा सकते हैं और किस तरह से उ बाजनतीजी मौजूद हैं आप सभी से अनलोज है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हो सके तो इसे शेयर भी करें लाइक भी करें और दशको आज हम जानेंगे कि भारत में जो ये चल रहा है वरतमान में जो सरकारों की जो उठा पर ठक चल रही है और सरका इस च्रवाजनतीज में ऑनलोज होगा स्टेट लाइविज अब मैं महराश्टर में हैता हूँ आगर यहाँ कि स्टेट लाइविज में मेरी बच्ची को पढ़ाया जाए मराथी में पढ़ाया जाए क्या वो इंग्लिश बोल पाएगी? क्या वो यूएस में जाके दो दिन भी रह पाएगी? नहीं रह पाएगी. आज हम लोग इंग्लिश बोलने के वज़े से यूएस में जाते हैं, यूके में जाते हैं, जो लोग हमसे बोल सकते हैं, उनसे वारतालाब कर सकते हैं, उनसे बि किये जा रहा है भारत के बाहर हम लोग जा नहीं पाए इसलिए ये लोग इस तरह से policies बना रहा है अगली PD आपकी देखो new education policy पाचवी से ही आपको plumbing का काम सिखाया जाएगा आपको mechanic का काम सिखाया जाएगा आपको carpenter ही सिखायी जाएगी तो आपको क्या बनाना चाह रहें ये लोग आपको plumber, fitter, carpenter, mechanic बनाना चाह रहा है हम अमारे बच्चों को IITN बनाना चाहते है ये हमारे बच्चों को ITI का education देना चाहते है ये है new मुद्धों के उपर काम करना हमारे leaders को जरूरी है लेकिन हमारे leaders जिस तरह से किसी गोड़ा-गाड़ी के उस गोड़े को जो दो बांदिये जाते वो आगे आजू-बाजू में कुछ नहीं देखता सिर्फ वही रास्ता देखता रहता है उसी तरह से हमारे leaders politics only politics उतना ही दे ball में राज्य सबा में है अधाउली जीतiger hemisphere पास चार शाहसाड़ी चार सव करोड़ सब्सक्रूर्बाहा है उनके पास projects उत्युकमें की और हूरों कर सकते हैं एक रात में हमारी इंस्ट्रिटिव करी हो सकते है एक रात में हमारी इंड़्ट्री स्थ दिख है इतना नीधी इन पता है अगर वह अपने राज्य सभा का नीदी आ किस किसी काम नहीं हो आज में देखिए एक प्रॉप्या भी पावर्फुल है अगर हम प्रॉपरली वो इखटा करें तो ये सारे विजन के उपर हमको काम करने की बहुत जबुत है सबी लोग आप कह रहे हो कि वामन मेश्राम जी काम कर रहे है सबी लोग अपने अपने तरह से पुष करना होगा और जो लोग एकनोमिकल एक्टिविटीज कर रहे है हमको उनको भी आगे लाना होगा उनको भी एक प्लैटफॉर्म उनको देना होगा ये मेरी सोच है ये मेरी भावना है मैं बुद्धिजम का फॉलो करता हूँ उसको अंगे कारने का में कोशिश करता रहता हूँ तो अपने मन से जब तर एगो नहीं निकालोगे ये जो अहंकार है कि मैं बड़ा जैसे आपने कहा कि मेरी साड़ी सबसे सबेद हैया ठीक है हम सभी लोगों में कुछ खामिया होंगी, कुछ विशेशताया होंगी हमको उसको लेकर चलना है और जो भी हमसे गलतिया हो रही है उसको दुरुस्त करते होए हमको आगे बढ़ते रहना है, तो अपने आपको पहले तो इन इगो से अहंकार से हमको मुख करना है और फिर एक अच्छे प्लैटफॉम, जब तक आप अच्छे विजन लेकर नहीं चलोगे, अच्छे विचार लेकर नहीं चलोगे, आपको सफनता प्राप्त नहीं होगी, ये बुद्धा के विचार है, अस्टांगिक मार्गी के विचार है, तो ये अस्टांगिक मार्ग सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं है, उसको अंगेकारने के लिए है, तो ये अस्टानिक मार्क को अंगेकार के हम लोग ये काम कर रहे हैं तो इन दिनों रिया रिया कर रहे हैं, नौकरियों की बात ही नहीं हो रही है, तो ये जो स्थिती है मीडिया की, इस मीडिया के रहते कैसे आप काम कर पाएंगे उन लोगों के लिए जिसको इन तमाम चीजों की आउशा हैं। इसको मोधिया बोलना चाहिए, दिन भर मोधी, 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 आप इनको एक नया मिल गया है, सुशान, वो तो विचारा मर गया, लेकिन दिन भर उसके माध्यम से ओ अरनब गोस्वामी, यह लिटरली रास्तों पर भोकने वाला कुता ठीक लग जाएगा, लेकिन ओ अरनब गोस्वामी कुछ सुनना, उसका बात सुनना, तो यह मीडिया, यह हमको स्पेस नहीं देगा, हमको एक alternate मीडिया खड़ा करना होगा, देखे मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं UK में रहता हूँ, वहाँ पर रहकर आया हूँ, वहाँ पर कोई news channel नहीं देखता, उनका एक अप एक platform मन गया है, अब देखिए आप OTT एक बहुत बड़ा platform मन गया है, मैं आपको एक बताना चाहता हूँ, मोहन भागवद, RSS के सर संचालर, यह कई महिनों से यह कोशिश कर रहा है, कि OTT के उपर ban लाया जाए, या उसके उपर एक sensor appoint किया जाए, क्योंकि यह जो platform है, यह platform के उपर कोई निर्भंद नहीं है, जैसे आप और हम अब news channel का, अगर कोई आपको बात बुरी लगी, तो आप वो काटके उसको edit करके बता सकते हैं, लेकिन यह बात मैं अगर किसी news channel के उपर बोलता हूँ, तो news channel को अगर बताना ही नहीं बताना, वो उपर के authority को को बताना चाहूंगा, कि यह जो हमारे channel से इसको subscribe करके, जो वीचार हम लोग बता रहा है, वो लेकर जाने चाहिए, क्योंकि हमारे उपर कोई sensor नहीं है, हमारे उपर कोई body काम नहीं कर रही, कल को YouTube का owner आकर हमको यह नहीं बता सकता कि आप यह नहीं बोलना चाहिए, आपको काल भाईय हो चुका है, US में satellite वाला media नहीं देखा जाता, UK में, US में यह नहीं देखा जाता, उनके अपने Netflix के channels है, Amazon वाले जैसे यहाँ channels होते हैं, वो वो देखते हैं, और उस channel के ओपर वो लोग काम करते हैं, उनके आपर अपने जैसे ABP, Star News, आज तर ऐसा कुछ नहीं हो तो हमको यह platform utilize करना होगा, ज्यादा से ज्यादा हमारे YouTubers के सामने हमको यह लिकर जाना होगा, आज मेरी बात है, मैं जहां भी जाता हूँ, मैं पंजाब में जाओ, या कलकता में जाओ, चिन्दाई में जाओ, कहीं पर भी जाओ, मैं वहाँ पर पैसा ना चाता हूँ, हमने आपकी ये बात सुनी थी, हमने वो बात सुनी थी, दस साल पहले ये मुम्किन नहीं था, दस साल पहले हम लोग इतना आंदुलन किया करते थे, कोई newspaper मेरा नाम तक नहीं छापता था, मैं नरेंद्र मोधी के against 27 September को हमने US में आंदुलन किया, United Nation के headquarter के सामने हमने आंदुलन इतना वाइरल हुआ कि वो दो से तीन करोन लोगों ने देखा, देखिए ब्रामन कैसे काम करते हैं, एक तो हमारे अंदुलन को वो बताते नहीं है, और जब ये वाइरल हुआ तीन करोन लोगों ने देखा, तब ब्रामनों के मिडिया ने क्या news चलाई, कि नहीं, राजरत अंबिडकर को गलत फेमी हो गई, वो ब्रामन कॉम्निटी का नाम नहीं है, वो किसी बैल का नाम है, ब्रामन वहाँ पर बैल का नाम है, तो वहाँ पर ब्रामन बैल खाते हैं, यानि जो ब्रामन नाम का है, वो खाते हैं, ब्रामन बैल नहीं खाते हैं, तो वो उन्होंने य यह स्पस्ट्री करें लिया याने इनको इनके हिसाब से यह हमारी न्यूस चलाते हैं तो आज करोड़ों लोग हमको यह प्लैटफॉर्म से देखते हैं यूट्यूब के प्लैटफॉर्म से देखते हैं फेस्बूक के प्लैटफॉर्म से देखते हैं आज मेरा एक वीडियो अ है ये लोग चुन रहे हैं वहाँ पर वीजेपी आरेसेस के लोग ये लोग बिठा रहे हैं ताकि हमारे उपर निर्वंद रख सकते हमारे उपर वह लोग बॉच रख सके तेकिन इसके उपर भी काम हो रहा है लोग कंप्लेंट कर रहे है और ये जो अब अब चुका है तो ये सचमुच में ये बहुत आवशक है कि हम अपना प्लेटफॉर्म हम अपनी जो आवाज है उसका एक इस्थान निश्चित करें और उसके मादम से अपनी बात लोगों तक पहुँचाए ये जो भविश जो हम देख रहे हैं युवाओं का अभी इस पर वाकरी बहुत ज़्यादा जूर देनी की आउशकता है हम बहुत सारी बातों के लिए आप से नगातार जुड़ते र देखे अभी wind up ही हो रहा है तो मैं आज जहां पर मीडिया के subject से हम लोगों ने conclude किया है तो मैं आप दर्शकों से मैं कहना चाहूंगा कि इस मीडिया को भी जो जो चैनल बहुजनों की आवाज लेकर आ रहे हैं इसको भी हमको subscribe करना चाहिए लोगों तक जादा से जादा हम बंद किये जाए मैं आपको बताना चाहता हूँ देखिए कुछ दिख पहले मोधी जी का speech मन की बात पर सबसे ज़्यादा dislikes वहाँ पर गये जैसे ही dislikes गये मोधी जी के उस चैनल के उपर comment section उन्होंने बंद कर दिया और अभी एक नया उन्होंने ये किया है likes और dislike का section भी उन्होंने बंद कर दिया है देखिए किस तरह से लोग अपनी बातों को अब रख सकते हैं ये platform ऐसा है कि वो मोधी हो या कोई भी हो अगर मुझे पसंद नहीं है तो मैं dislike का button दबा सकता हूँ अगर मुझे कुछ comment कर नहीं है तो मैं कर सकता हूँ तो ये platform हमको वो अधिकार देता है तो ये platform बढ़ा है जाते जाते में सिर्फ आ दर्शपों से यही मुझारिश करना चाहूंगा कि आज जैसे मीडिया का हम लोगोंने बात किया conclusion में तो ये मीडिया भी हम लोगों का strong होना चाहिए जैसे सुदीर मेश्राम जी जन्मत Live 7 के मात्यम से काम कर रहे हैं तो ऐसे channels को हम लोगों को बढ़ावा देना चाहिए इसको जादा से जादा subscribe कीजिए likes कीजिए ताकि हमारे विचार आप लोगों के पास बहुत सके और ये एक मीडिया का platform हम लोग देश में खड़ा कर सके और अपनी आर्थिक विवस्ता को भी अपने हातों में ले सके ऐसी गुजारेश मैं सब भी रोगों से करना चाहूं करूए और निश्ची तरुप से ये काम जो है हमारे देश का युवा जो है अब बहुत बेतर तरीके से कर सकता है क्योंकि युवाओं ने ही सौपा था जो वर्तमान सकता है जो उनको राजनीती की चावी सौप भी थी अब युवा अगर जागरित हो जाता है तो निश्ची तरुप से ये चावी किसी और के हाथ में भी सौप सकता है या वो खुद के हाथों में भी ले सकता है तो ये जो सारा कुछ है ये प्रबोधन यानिकि इस तरह से लोगों तक ये बात अगर सही धंग से अपनी बात बेवाकी तर पर रखी है आपको बहुत-बहुत हम धन्यवाद करते हैं और उमीद करते हैं कि पुना आप ऐसे मस्तों पर अपने विचार रखने प्ले उपस्तित होते रहेंगे आपको बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक यू